तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं प्रियम्बबल का इंपोटन्स क्या है ओके तो मैंने जिस आपको बोला था देट इस प्रियम्बल इस सोर्स और कंस्टिटुशन प्रियम्बल एक कंस्टिटुशन की आत्मा है ठीक है अमे इक कंस्टिटुशन समद्धमे के लिए अगर आपको आत्मा आपको पूरी आपकी बोली दान नहीं हो ठीक है तो इसी तरीके से हमें अगर Constitution को समझना हो तो हमें चाहिए प्रियेम्बल की अंडरस्टेंडिंग ओके नाउ प्रियेम्बल इस यूसफुल टूल प्रवाइट ट्रबल एको कभी भी Constitution में confusion होता है ठीके तो प्रियेम्बल हमारा एक अच्छा तो है अच्छा हथ्यार है जिससे हम Constitution को इंटरप्रिट कर सकते हैं ओके नाउ प्रियेम्बल हम अंडरस्टेंडिंग जैसा में आपको पहले ही बोला वो आपको इंटरप्रिट करने में भी हेल्प करता है ठीके तो अभी अभी आपके लिए एक प्रियेम्बल अपार्ट ओफ कॉंस्टिटूशन और नोट आप वीडियो को पोस्ट करें फिर आपके यूट्यूब में देखें या फिर प्रेंट में भी देखें आपको मैं क्वेस्टन पूस्टाओ प्रिटिट इस के प्रियेम्बल और पार्ट ओफ कॉंस्टिटूशन और नोट प्रियेम्ब पोस्टिटूशन पार्ट है या नहीं है ठीके आपको इसका क्वेस्टेन पांप कर आपको अगर आपको question नहीं मिलता है तो मैं आपको common sense से question answer देता हूँ आपकी book है ठीक है उसमें आपका index है वो book का path होता है या नहीं होता है obviously होता है ठीक है obviously yes ठीक है तो उसी तरीके से preamble है वो आपके constitution का index ही तो हुआ ना तो that way we can consider the preamble as a part of the constitution now we would understand what are pillars of preamble okay we would understand what are the pillars of preamble सबसे पहला word है हमारा democracy democracy मतलब for the people by the people of the people ठीक है हमने six channels हम खटता है कि what is democracy for the people by the people of the people लेकिन democracy का हम अगर संभी जो हमारी democracy की है वो एक्जम वीबाजित करते हैं तो democracy को एक जम different different करते हैं तो निकलता है demos और kratos ठीक है sorry demos एल क्रेटोस या पर क्ये होगा कि k-r-a-t-o-s ठीक है अभी demos का मतलब people होता है और kratos का मतलब होता है power ठीक है तो मैं आपको उपर उपर से समझा हो ठीक है आपको मैं एकदम easy language में उपर उपर से समझा रहा हूँ आपने नहीं मेरा ये वीडियो एक बार देख रहा थे ज़िए उसके बाइल आपको क्या करना है आपको जो बूख है वो एक बार और पढ़नी है ठीक है ऐसा नहीं कि आपने पढ़ लिया और जो कि जिन बार बूख देख रहे हो ऐसा नहीं You have to see you have to refer a book immediately after the video ends okay immediately after the video ends so democracy, democracy it is derived from Greek word that is demos and kratos okay so what is meaning of people and power that is the nation that is एक पूरे nation है उसकी power is in hand of public ठीक है that is अगर पूरे nation की power होती है तो वो अपने नागरी के हाथ में होती है इसको करते है हम डेमोक्रेटी for example I would like to give you for your better clarity suppose there is president और there is prime minister prime minister that is PM ठीक है तो इनका जब election होता है तो उनके election में हमारी local public vote करती है because our country is democratic country our public okay our public is only responsible public is only responsible for election of PM and election of means all of the people means all of the people ठीक है तो उसका मतलब क्या हुआ हमारी जो जनता है वही अपने उपर जो रूल करने वाले हैं उनको चूल रही है means people is sorry the citizen of the country is only electing their leader who will lead the nation nation okay so उसी को कहते है हम democracy इस बार हम read कर रहता है क्या-क्या लिखा हुआ है so in democratic मैं यहां से बढ़ रहा हूँ okay in democratic India people elect us on the देखा मैं आपको बोला था that is in democratic country people elect their own leader okay by casting a vote ऐसी तो ने चुलता कि भाई तु आज़ा तु आज़ा तू आज़ा तु आज़ा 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 तु आज़ा आज़ा अज़ा आज़ा ए्सानी भाई मैं वोर्त करूंगा मैरा, फवरीट कि यह वांग इस ने दर, इस ना इस ना इस ने इस ने नें, Okay, I would vote his name in a ballet box, that is, ballet box, अभी तो सब IEM आ का एक है, Okay, So, that's, that's very, quiet, interesting but we will not know this, अगच सब में के पिपनेफर, ब्लकत करने सकाश मैं को में एक सबस्क्राइए में स्काशलियूट मैं. में सबस्क्राइब उसका कहता है, तरो mama मुनन लिड्र माइन ऐसे वरदॉली आएक सबस्क्राइब दसे कले. है people, cities, citizen of India, okay, ठीक है, now, हम कहाँ पर एथे, यहाँ पर, cabinet पर थे, now, executive do not have absolute power, now, मतलब अगर हमारी जो democracy है, हमारी जो जन्ता है, वो जो चाहे, वो करवा सकती है, okay, उसका मतलब यही है, now, there is specific time limit of voter, sorry, of the leader, L, E, S, D, E, R, S, leader, okay, there is specific limit of leader, and, for all that, cabinet consists, sorry, for all that, cabinet minister is responsible to the parliament, I hope, I am at the year, if we are not clear, I am again repeating, see, what I am trying to say, is, in a democratic country, okay, in a democratic country, there are many posts of the leader, like, PM हो गया, या, प्रेसिडेंट हो गया, okay, तो क्या होता है, there are no freak post, that is, ऐसा नहीं है, कि भाई, अगर, समझ लोग कि मैं हू, अभी से एक है, ठीक है, आपको अपना ही एक्जाम्पल देता हो, मैं, अगर अपिशेक है, ठीक है, उसको, अगर वो एक बाद, PM बन रहा, तेन, वो हमें सा PM रहेगा, no, they have, six, particular time, ठीक है, six time के बाद, फिर से election होगा, उसके बाद, फिर से, पब्लीक बोट करेंगे, अपने, लीडर्स को, और जिसको, मैक्सिमम बोट मिलेंगे, वो बनेगा, PM या फिर, मतलब, all the leaders बनेगे, ठीक है, now, again, पब्लीक तो चार्टी है, वही होगा, because, at last, वोट तोंके ही हाथ में है न, okay, वोट तो एना जहाथ माँ शे, that is why, it is known as democratic country, now, cabinet, consists of members of parliament, parliament क्या होता है, जो लोग सबा, समझे लो, या फिर, या फिर, यह कहतो, कि जो group of people, who is elected, who, जो सब्कार जलाते है, उनको कहता है, members of parliament, which is the group of people of लोग सबा, प्लस राजया सबा, प्लस, president also, okay, cabinet consists of member of parliament, okay, now, अभी क्या दिया हुआ है, that is, cabinet minister is responsible for parliament, now, any Indian citizen who wants to elect their leader, have 18 years of his age, okay, I hope आपको इतना समझाया होगा, मैंने क्या-क्या बोला, आपको सबसे पहले democracy का, आपको meaning बताया, demos for kratos, ठीक है, उसके बाद आपको यह भी बोला, कि democracy होता है, उसमें से आपकी जो leaders है, ठीक है, आपके जो leaders है, कैसे choose होते हैं, फिर आपको मैंने पड़ा बहुत, cabinet का भी बोला, कि cabinet होता है, वो एक group होता है, ठीक है, किसका group होता है, member of parliament का, ठीक है, member of parliament कौन होता है, वो भी मैंने आपको बोला, ठीक है, उसके बाद मैंने आपको क्या बोला, कि अगर कोई citizen है, ठीक है, citizen को vote करना है, तो उसकी minimum age क्या होई चाहिए, 18 years, ठीक है, तभी तो हमारी government बनेगी, और तभी हो vote कर सकेगा, ठीक है, तो मैं कहना क्या जाता हूँ, कि person हमारा है, वो 18 years के बाद ही vote कर रहा है, तो क्या मैं यह कह सकता हूँ कि वो person के अंदर थोड़ा तो mind होगा, कि भे मुझे यह सही है, मुझे वो गलग है, यह सही करना चाहिए, यह गलग करना चाहिए, तो मैं यह कह सकता हूँ कि the man will be responsible, ओके, तो a responsible man votes or elect their leader, ओके, तो क्या मैं यह कह सकता हूँ कि responsible man, एक responsible leaders को ही elect करेगा, ओके, अगर वो responsible leader elect हो गया, तो क्या मैं यह कह सकता हूँ कि वो responsible leader, एक responsible government भी बनाएगा, ओके, तो आपको यह यह रखना है कि हमारी जो government है, वो जी the government, वो एक responsible government है, वाई, बिकोज, responsible people choosing their leader, and the leader will be the leader, which will be chosen by the people, will be responsible, क्यों, क्योंकि भाई मैं बिना दिमान साता नहीं हूँ, तो मैं कोई भी ऐसे एरे एरे को करूँगा, मारा माच को लोग तो मगज़ित है न, ओके, तो हुमारा यहां पर होता है, डेमोक्रेसी सेटी, तो यहां पर प्रियेम्बर्स खतम, ओके, ओक करें, ओके, तो मध्च पर से खतम गाई, जया है वो तो, आप्याफन वाड़ेम्बर्स का फ़र प्रिये चाहे वराट जया है वोट्छ, independent and impartial justice and election commission are those provisions which make democratic favori means ठीक है जिसको जैसा मैंने बोला ही कि जो डेमोक्रेस्टी है ठीक है उसमें हमारे fundamental rights आते हैं उसमें हमारी वोगी सीज़ाती है वो सब आता है उसमें से क्या होता है कि हमें impartial मतलब equal justice भी मिलती है now मैं जैसे मैंने आपको बोला कि यहां पे adult suffrage 18 years है मतलब जो कोई 18 years के उपर का होगा वो ही वोट अपने लिडर को दे सकेगा ठीक है आपको मैंने आस्तान बग्ता में समझा दिया है that what is democracy that is what are people by the people of the people now let's move to second pillar of preamble okay मैं आपका सेला ताइम नहीं लोंगा there are only three pillars that is socialist sorry socialism secularism and democracy उसमें से हमारा एक तो खतम हो गया दो बाक्ती है okay now the word socialistic or socialism that is socialist it was not previously mentioned in the preamble it was added by 42nd amendment आप बो देस्ताइ what is amendment amendment is simple change change in constitution change in constitution okay आपने रिस्परीं मिस्टेक्टरा इग्नर कर देना okay because I am writing in hurry so it might have some different spelling but ensure that I am speaking only right word that is थेको हमारा socialistic एक जो ओर है हमारा it was not mentioned initially at the time we adopt the constitution but now it was adopted in 42nd amendment when was the 42nd amendment done it is 1976 अभी मैं आपको स्क्रीक बताओं केसे याज रखना है कौके हमारा जब 47th sorry 40th 42nd amendment हुआ है ठीक है 42nd amendment उसको केसे याज रखना है उसका जो या क्या रिखना है उसका यार है 1976 तो आपको क्या यह द्रतना है ड़ास्ट का दो सुरी अपको एक गिजिए yam 4 plus 2, मुझे यहां भी मिल जाएगा, 4 plus 2 मैं करूँ तो मुझे यहां रिक्स मिल जाएगा, 4 plus 2 क्या होता है, 6 होता है, तो मुझे यहां इने डिजित में क्या मिल रहा है, 6 मिल रहा है, तो मैं यह कह सकता हूँ कि मेरा 40 second amendment है, वो 1976 में है, यह मेरी खुद की एक technique है, that is how to remember the year, okay, बच्चों को year, याद करने में बहुत लिक्त आती है, that is simple है, देखो, 40 second है है हमारा 40 second, तो देखो, हमने पहले के 3 है, ठीक है, पहले के जो 3 later है वो यहां नहीं रखने, last के जो यहां रखने, that is 6, 6 के साया, आपको मैं ट्रिक बताता हूँ, that is 4 plus 2, 4 plus 2 is equal to 6, यहां भी 6 है okay, so I hope आपको छोड़ा बहुत understand हो गया होगे, okay, so, एक हमारा यहां से statement हो गया, now, so, अगर आपको मैं, socialistic का मिनिंग बताऊ, socialistic मिन्स क्या होता है, welfare, of state, okay, जट आपको मैं बताऊ, that is, most of the provisions in the constitution of India, shows the social revolution, and brought the social and economic equality, okay, तो सीधी बात है, socialistic का मिनिंग क्या होता है, आपको मिनिंग बताता हूँ, तो, socialistic है, हमारा, उसका मिनिंग यही होता है, कि अगर भाई एक यह बंदा है, या फिर any citizen है, तो उसका यही काम है, कि he should lead his life, वो अपना अजिवन ऐसे जीए, कि अपने nation का भी welfare force के, ओके, okay, welfare of nation, that is welfare of nation, उसको क्या कहता है, socialistic approach, ठीके, तो मैं आपको, मैंने आपको यह बोल दिया, कि what is mean by socialism, socialism means, एक हमारी society है, उसको हम वापस देने का जो कुछ रखते है, या फिर करते है, प्रक्रिया है, उसको कहते है, socialism approach, socialistic approach, now, यह जो हमारा socialistic pattern है, ठीके, it is given in preamble, आपको यह पता होना चाहिए, now, it reflects that, India is committed to social, economical and political justice, ठीके, इसकी एक, एक, और भी, definition, ठीके, that is, all the citizens of India, that is, subnagric, all nagric, को हम equal justice देंगे, ठीके, उसका एक, different meaning होता है, जो मैं आपको बता दिया, एक मैं आपको, और meaning, बता दा, okay, क्या था, जैदी, तो क्या लिए, ठीक, इसका meaning क्या होता, आपको मैंने सबसे पहले गया, बता दिया, welfare of state, welfare of state मतलब, state के लिए, अच्छा कुछ करना है, state मतलब nation हो, यहाँ पर, okay, second meaning यह था आपका, second meaning आपको गया था, आप याज करो, क्या था, that is, सब को equal justice में देंगे, okay, equal वो भी, equal justice हम सब को देंगे, ऐसा नहीं है, कि अगर यह हमारा citizen हो गया, तो इसको हम नहीं देंगे, वो वहाँ का है, नौर्टेश्ट का है, तो हम नहीं देंगे, नहीं, नहीं, socialistic approach means, all the citizens are equal in the eye of constitution, इसके लिए था हम से था है कि यह अंध्रा कानून है, उके, now, उसका एक और meaning है, ठीक है, उसका एक और meaning भी है, ठीटीब, हमारे country में बहुत सारे resources है, ठीक है, resources है, jobs है, post है, किसके लिए, तो कि नोकरी भी है, ठीक है, तो, socialistic का meaning यह है, कि सब नादरिक के लिए, सभी citizen के लिए, हमारे पास, मैं, sorry, sorry, मैं इसीपिट करता हूँ, ठीक है, अबारा जो भी सब citizen है, ठीक है, उनके पास equal rights है, ठीक है, सब, सब हमारे citizen है, उनके पास equal rights है, कि वो, सब post पर apply कर सकते है, सब post पर, अपनी, जो application है, वो दे सकते है, नोकरी, नोकरी के लिए भी सब के पास equal rights है, ऐसा नहीं है कि भाई, तू चोटा है या तू बड़ा है, तो तू नहीं ले चकता है, नो, okay, so all the resources of the nation, okay, all the resources of the nation is consist of having similar rights or the same rights, okay, that is all the species of nation is having a equal rights, equal rights to have the resource, to use the resource equally, ठीक है, आपको सबसे best example देता है, आप अगर village में जाओगे, there will be water tap, public water tap, okay, तो उसमें से हमें पानी भरने से कोई माना नहीं कर सकता, be it muslim, be it hindu, be it any of religion, ठीक है, तो वो क्या हुआ, एक resources हुआ, ठीक है, तो वो क्या हुआ, resources हुआ, तो मैंने क्या बोला, कि उसका एक definition ये भी है, कि all the cities have equal rights, have equal rights to use the resources, okay, आपको अगर ये समझ भा गया होगा, then the thing would be get clear, okay, तो यहां मैं यही बोला, ठीक है, आप एक बार ये जो लेखा हुआ है, आपती book में, वो एक बार rate कर लेना, मैंने जो बोला, वही है, बट एक बार आपको फिर भी बोल जेता हूँ, जो हमारे पास, जो 40 जो वड है, ठीक है, उसको हमने, अबट को फियासा, in 42nd Amenment which was done in 1976, okay, the, it only means, the word only means that Welfare of State, now, Welfare of State, there is also other meaning, that is, providing equal justice, okay, providing equal justice to work and it has also another meaning, that is, having, see, if there is a resource, if there is a resource, any type of resource, resource means जोब भी हो सकता है seed, फ्रेंजी, seed को भी हैं resource गिन सकते है ready if any resources is there then everyone have equal opportunity that is equal right or opportunity to make it okay सब के पास equal opportunity है या सब के पास equal right है वो enjoy करने के लिए ठीक है उसका best example है आपका 10 का बोल वो भी एक resource को resource इसी मानलों आप सब देते हैं ना एक थम्स ऐसा तो है नहीं कि Muslim देता है Hindu नहीं देता या कोई Christian देता है बाकि कि या सब नहीं देते ओके सो तुच्छा इसके ये 3 meaning है आपको याद रखने है ये कब adopt हुआ सा वो भी आपको याद रखना है ओके आप एक बार read करेंगे तो आपको आराव से सब समझ में आ जाएगा Now next and last pillar of the preamble is secularism that is हम हमारी government सब धर्मा को एक इक इकल मान की है जो ये वर्ड है ठीक है वो भी 42nd constitutional amendment में add हुआ था ओके और वो कब था 1976 हो तो हम ये याद रखेंगी एक इस देटा towards socialist and secularism इस बोथ बोथ आ रड़ेट in 42nd amendment 1976 ओके आगे बढ़ते हैं हम क्या लिखा हुआ है that is india is a secular country now india can never become one religious country as per the provision of the constitution मतलब इसका मतलब यही है कि भाई जो हमारा भारत देश है ठीक है भारत देश है वो सभी सभी religion को follow करता है ठीक है हमारा जो भारत देश है अवर कंट्री भारत अवर कंट्री इंडिया इस अपोर्ट अवर कंट्री सपोर्ट्री इक्वाली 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 इस नो रिलिजियन इस बेस्ट इन आई उस कंट्रीशन कंट्रीशन की नजर में सब धर्म एक दी है और सब धर्मों के लिए इक्वाल रिसोर्स इस अवेलेबल है में उसका मतलब सपोस कर लो मैंने तो लाशना बुलना उसका मतलब ये है कि सपोस इस गवर्मेंट इस गिविए 20 लेक तो हिंदू तो मेक अटेमपल तो इन इस अडिवी अवर्मेंट तो अलसो थी अबाउट अधर कॉम्यूनिटी अलसो मतलब अगर अमारी सरकार कोई हिंदू टेमपल को बनाने के लिए 20 लाश देते है तेन उसकी ये एक उसकी एक ड्यूटी है कि वह जो बाक्ति के जो रिलीजन है उनके देश में वह उसका भी ख्याल रखे ओके तो इस में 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 वह एक अली नाव लेट्स लुटी फ़र्द स्ट्रेटा में थैट इस आँ इंडिया दस नॉट फोलो एन पर्टिक्लर रिजन इंडिया के लिए कोई पर्टिक्लर रिजन बेस सब के लिए सब के लिए इकवल ही है तो इंडिया किसी भी जर्म को प्रोमोट नहीं करता बस सब को इकवली प्रोमोट करता है सब कर दो कि नहीं की का बप Divya आल जूम करके भी लिखाओं ठीक है तो इसमें लिखा हुआ है कि तो citizen has equal rights ओके क्या था यहां पर हमारे citizen है उसके पास equal rights थे कि आपको जूरी religion चूज करना हो चूज कर सकते है तो आपकी exam में question आ सकता है ठीक है that is according to which word according to sorry according to which word our our citizen can adopt any religion means according to which according to which word all the people of India have right to adopt any religion that is stick to the reason उसका मतलब उसका अंजर यही होगा okay I hope आपको समझना आ गया होगा next thing क्या है कि अमारा जो देश है ठीक है इस बलीव इन हर्वधर्मा खंडरिष्टी और स्वधर्मा संभाव होगा that is all dharma can happen equally and all dharma are the same it is all the religions are there and all all the religion can be equally treated okay so our country doesn't promote any particular religion but also promotes all the religion equally okay so our video of introduction and some basics about constitution and preamble ends here okay so I wish that you all are getting what I am saying if you have any query hence do mention in the comment section thank you now we have seen basic pillars of constitution now we will see basic features of the constitution okay now let me erase and let's then begin now first pillar is written document it means India or means India Britain and Israel have constitution in written form considering the social geographical diversified circumstances and all the notions kept drafted in written form see it only means that if see it I would like to explain in very easy language that is there are three countries that is India Britain and Israel have constitution in written form written form which means that all the laws this may be part have all the laws are in one source or one book itself okay but look this this here return constitution constitution not just all the laws are in 100 people that is not written constitution which means that the State of the state is written constitution that means that the जितने भी पार्ट है जितने भी लोज है ठीक है जितने भी ओर्डर है वो सब एक इन वह लग वो सब एक क्या मैं बता हूँ आप तो इस वो सब सिंगल और सोर्स या फिर बूप में मेंशन है जिसका रिटन फम में नहीं हो रहा है उसका मतलब यह है कि उसके ओल लो समझ लो फिर आप ओडर समझ लो या फिर आप तो प्रोस्टीजर समझ लो जो भी कंस्टीशन में आता है वो सिंगल में नहीं है सिंगल सोर्स में नहीं है मतलब उसका मोर देन सिंगल है ठीक है मतलब एक सोर्स ज्यादा में है ठीक है तो सिंपल उसका यह मतलब होता है Now, रिटेंग से रिटने रिटने अपका फिलिर फोगा. Now, let's proceed further. It is size of the constitution, that is, see Indian constitution initially it was divided into 8, then it was 8 parts and then it was converted, then 9th part was added. Now, total there are 395 sections and sorry 395 articles and 22 sections and 8 appendix which is become now 9 and now further the book is not updated but if I tell that further the appendix is also updated to 12. मतलब पहले 8 से ठीक है फिर 9 हुए फिर 12 हुए टोटल हुमारे आर्टिकल से 395 और हुमारे सेक्शन है 12, sorry 22, okay, now, constitution में क्या क्या है ठीक है, तब constitution, it has state administration भी उसमें आता है, फिर fundamental rights भी उसमें आता है, बाद में judicary भी उसमें आता है, फिर minorities भी उसमें आता है, schedule caste सब भी उसमें आता है, okay, now, यह सब उसमें आता है, ठीक है, यह इतना भी है, आप पढ़ लेना, ठीक है, मैंने आप बोल तो दिया है, studies, जो आपके state, state government कैसे काम करती है, अपने state और union के रिलेशन जैसे, आपके mood mood अधिकार कैसे है, यह सब लो, यह सब लो, election जैसे होता है, government के institution जैसे काम करते है, जो हमारी minorities लगोमकी वाली जाथी होती है, वो कैसे काम करती है, यह सब है, ठीक है, यह उसको, हमारे world का largest constitution बनाते है, ठीक है, See, as these parts, as these many parts are there in our constitution, so our constitution is world's largest and extensive written document, till now, अगर कोई और जैसे channel प्याली जाह, तो कुछ चयनली सब दो, but till now, इसका मतलब यही है कि देखो उसके दो मतलब होते इसके दो मतलब होते पूरे भारत में आपको एक नाजरी का SME लगी कि you are citizen of India और you are citizen of भारत and second आपको citizenship SME लगी कि you are citizen of particular state that is supposed to be Gujarat okay so it's called dual citizenship that is your citizen of India okay you are citizen of India and your citizen of Gujarat as well okay so it's one criteria state की लगी सिज़िजन्षीप है और country की लगी सिज़िजन्षीप है और second only यह होता है see, suppose there are two countries that is India and let's say Pakistan so suppose if India, Indian citizen is there and which takes the citizenship of Pakistan okay or any other country then that citizen of India will lose the citizenship ठीक है उसका मतलब यह है कि अगर कोई बारत का नागरिक विदेश कितने भी देश है ठीक है बारत को छोड़ कर कितने भी देश की लेता है तो उसकी भारत की चिटीजनसीब आटोमेटिकल कैंसल हो जाएगी उसका मतलब यह है कि वह भारत का रहवाथी नहीं होगा ओके तो यह हमारा डोमेइन भी प्लियर हो गया तो यह तो हमारा जो स्टेट है ठीक है हमारा एक स्टेट था भी जमु चाश्मेर उसमें पहल था था इस कितिशन का भी पालना है था था स्टेट दीछ पालना है, ते तड सीजने का थीज alarms लेसतुट इस स्टेटटना माज श्तीजन की पहले तिबियर हो अप्लिक्तिकat ग्लिकैल डु कॉटर स्टेटना हेगी प्लिसके थालना है प्ल Kashmir एक अलग state हो गया, and Ladakh एक अलग state हो गया, okay, state मतलग Ladakh and Kashmir, they become a region territory, which were not initially, okay, so if there is a question that is the single citizenship, till there, sorry, single citizenship is still there in Ladakh or Jammu then your answer would be on no, because article 370 is approved from them, okay, वह वहाँ से निकाल जिया गया, ठीक है, तो इसलिए, Jammu Kashmir में हमारा single citizen चित्वी रहेगा, यहाँ बुक में लिखा है कि only citizen of Kashmir लेकिन यहाँ गलत है, यह बुक अप्डेटेट नहीं है, जोड़ो, आपका, second हो गया, third होगा, now let's commit four, four, see, India में, both are states, that is, around 28 to 29 states and 8 union territory, तो इंडिया को हमने बोला है, इंडिया ही union of states, okay, so federal means, X-ta, federal means, हमारा जो आपनोटोजे संप होईन है, आपनोजे संप, आपनोजे भेगामरी नहीं साम करी, तो आपनोजे भेगामरी नहीं साम करी, इंडिया है, इंडिया है, okay, so, federal, federality in constitution, that is, हम सब एक रहेंगे, now, union of states, is also used for India, बैने आपको बोला ना, पहले ही, कि भारत, एक, एक states तो नहीं है, पुरे, 28 और 29 states से, और 9 ut से, 8 ut से बना हुआ है, ठीक है, तो इसी लिए उसको बोला गया है, union, union of states, अब आप बोलें, किसी सर ut कर तो नहीं बोला गया, ठीक हो, जो ut है, वो, general meaning में states की गिना जाता है, okay, now, what is further given, that a permanent and irreversible relationship between union and its component state is in India, okay, okay, मैं आपको federal शब्द का meaning बता हूँ, ठीक, समझ लो, ये है हमारा इंडिया, और ये है, इंडिया के छोटे छोटे states, okay, देखो, federal शब्द का मतलब भी ही होता है, कि ये हमारे छोटे छोटे states है, इंडिया उसका union है, okay, so in future, if this state wants to be out of India, then it can't be, because it's a union, and India अपने union को अभी नहीं छोटता, okay, उसके लिए special will pass करवाना पड़ेगा, वो आपको मैं बात में बता हूँ, ये सब क्या होता है, बट आपको पता हाना चाहिए कि वाई, ये सब क्या लिखा हुआ है, ठीक है, जिसे मैं आपको बोल देता हूँ, जिसे मैंने बोला, अब पर्मेनेंट एंड इरिवर्सिबल रिलेशन्सिपी से लिक्वेंड उन्यान एंड स्टेट, एक हमारा स्टेट वो कर लो, पूरा हमारा भारत है, आपको मैं एक एक्जाम्पल की तरीके से बताँ, ये प इर रिलेशन्सीपी अगर आप हमारा भारत का हिस्का बंगये तो बंगये तो बंगये ताप उसालग नहीं oוחर सेट, मैं इरिवर्सिबल रिलेक्यान्सिप्स India and three, the states and the nation, that is the union. Now, what is written that India is, आप ये statement तो यादर कि लेना, India is union of states. Now, in Indian federation, there are two types of governments, that is in Indian union, जेको federation का simple मतलब होता है, union, ओके, लेखो, इन, हमारे धारत country में, दो टाइप्स की government है, एक central government और एक state government, ओके central पूरे इंडिया का देखती है और state government एक state का ही देखती है, है, ओके, अभी देखो, अभी दो government है, ठीक है, तेरा two governments, उसका मतलब ये है कि दो government अपने आप काम करेगी, तो confusion बचाने के लिए, देखो, ऐसे कहीं सारे topics है, topics जहां हमारी union government मतलब, जो एक central government है, अभी दिसीजन ले सकती है, ऐसे सारे topics है, जहां state government अपने आप से decision ले सकती है, मतलब, इसका मतलब क्या हुआ, कि, देखो, union government है हमारी, वो भी कुछ, कुछ ना कुछ तो दरेगी न, ठीक है, state government भी कुछ ना कुछ करेगी, so, there are what is to a topic on which only union government can, मैं कर लो, ठीक है, suppose कर लो, कि, ऐसा हो गया है, आपको बताता हूँ, education, ठीक है, अभी समझ लो, education ऐसा topic है, एक आपको बताता के planning आपको बता रहा हूँ, ठीक है, तो इस पर ऐसा होगा, कि suppose कर लो, अगर इस पर union government है मतलब इन गवर्मेंट इसी पर लोग बना सकती है तो इसका मतलब यह हुआ कि स्टेट गवर्मेंट इस पर लोग नहीं बना सकती तो इसका मतलब यह हुआ कि सेंट्र गवर्मेंट इन जो भी लोग बनाया हुआ है वो लोग स्टेट गवर्मेंट को मानना ही पड़ेगा ठीक इसे भी कई टोपिक है तो इसका मतलम यह हुआ कि इस पर लो सिर्फ स्टेट गवर्मेंट ही बना सकती है और सेंट्रल गवर्मेंट को उसका लोग कमपल्चरी मानना पड़ेगा ओके कमपल्चरी मानना पड़ेगा ठीक है तो मिन चीस आपको बोलागा कि कि ऐसे कई सारे लीस्ट एसे कई सारे जोपिक्स होते हैं चहां सिर्फ अपनी सेंट्रल गवर्मेंट ही मतलब युनियन गवर्मेंट लोग बना सकती है Leist को कहते है union list, union list मतलब ऐसा list जिसमें topics है, topics किसके है, जिसमें union government की low बना सकती है, state government नहीं बना सकती, ठीक है, और जो union list है, इसमें total कितना है, 97 subjects है, उसमें important important subject है, like defense, foreign affairs, atomic energy हो गया, फिर telegraph हो गया, communication हो गया, banking हो गया, ठीक है, तो आप, आपका काम क्या है, कि आपका काम, यह वीडियो के बाद, आप यह वीडियो को post करें, चिर्फ, देखे, कि how many subjects are there in union list, और इसका मतलब यह है, कि अगर हमारी union government, sorry, जी, अगर हमारी union government, यह topics पर low बनाती है, ठीक है, union government, इस topics पर low बनाती है, then state government, इसी forcefully, जो हमारी state government है, उसको forcefully यह low मानना पड़ेगा, ओके, so, ऐसे topics को हमके पर union list, अब ऐसे भी कही topics है, इसकी एक list बना लो, ठीक है, जो list एक topics ही है, और वो topics ऐसे है, जो state government ही low बना सकती है, तेसी राजिय सरकार ही एक low बना सकती है, ठीक है, जिसमें बहुत सारे topics है, और topics पर low सिर्फ state government ही बना सकती है, ठीक है, तो ऐसे 66 topics है, तो उसका मतलब क्या हुआ, कि there are 66 topics on which state government can form a low, and there are 97 topics in which central government can form a low, ठीक है, आप एक बार ये topics पढ़ ले न, कि इसमें कौन-कौन से subject आते हैं, ठीक है, क्योंकि मैं अगा discuss करूंगा, तो उसका मतलब, ठीक हो, जो चीज रटा मारने की होगी, ठीक है, जो चीज रटाफिकेशन की होगी, वो तो आप खुद भी कर सकते हो, मैं आपको यहां सिर्फ understanding LJC हूँ, ठीक है, I am there only for understanding purpose, okay, because quality is a very wide subject, now, अभी समझ लो, कि ऐसे बहुत सारे topics होते हैं, जहां Central, मतलब Union Government और State राज्य सर्कार, केंद्र सर्कार और राज्य सर्कार दोनों को आपस में मिल कर काम करना होता है, ठीक है, मतलब ऐसे कही सारे topics हैं, जहां केंद्र को राज्य से पूछना पड़ता है, या राज्य को केंद्र से पूछना पड़ता है, उसको केते है, concurrent list, चीक है, उसको क्या केता है, concurrent list, ओके, concurrent list में बहुत सारे topics आते हैं, now, it is third list, now, इसमें क्या होता है, subjects of common concerns, चैटीज जो union में भी आएंगे और जो state में भी आएंगे, ओके, फिर हमारा आता है, फिर देखते हैं क्या लिखा, concurrent list में कितने subjects है, 47, ठीक है, यहाँ 47 है, स्टेट लिस्ट में कितने थे, स्टेट लिस्ट में थे, 66, ओके, union list में कितने थे, 97, तो क्या मैं यह कह सकता हूँ कि union government है, वह ज़्यदा powerful है, क्यों जब उसके पास 97 subjects है, low बनाने के लिए, जब कि state government के पास 66 subjects है, ओके, so, I hope, I have made you clear, ठीक है, आपका, एक homework है, क्या है, कि मैंने आपको यह तो बता दिया, कि, what is different type of list, अभी आपका यह homework है, कि, you have, एक मिनिट, आपको मैं यहां लिख देता हूँ, sorry, यहां जिखान देगा, स्क्रीन पर, that is, you have to find what are subjects in state list, union list, and concurrent list, okay, list, मतलब, आपको यह find करना है, कि state list, union list, पर concurrent list है, इसमें कितने topics है, मतलब, इसमें कितने, इसमें कितने subjects है, मतलब, इसमें कौन-कौन से topics आते हैं, वो आपको, homework में, आप, करके आना है, इसमें, okay, now, let's proceed further, अभी बात करते हैं, रसिडियरी पावर, see, the subjects that are not specifically allowed to union or the state are called as, uh, रसिडियरी पावर, means matter that are not included in division of power, that is, the syntax government is given power to legislate the refiguary subject, dekho, refiguary, power का मतलब ये है, कि which is not allowed, dekho, ऐसे बहुत सारे पावर है, जिसको union को भी नहीं दिया हुआ है, और state को भी नहीं दिया हुआ है, ठीक है, आपको ऐसे बहुत सारे पावर है, तो यूनियन को भी हमारे पास नहीं दिया हुआ है, state को भी नहीं दिया हुआ, तो इससे पावर को क्या कहता है, रसिडियोरी पावर, ओके, और रसिडियोरी पावर है, तो आपको किसके पास आते है, रसिडियोरी पावर हमें सा याद रखो, यह बुक में नहीं दिया हुआ फिर दिन आपको बता रहा हूं कि रेसे जिडरी पावर हमें साथा है सुप्रीम कोट के पाथ और इसको रेजूरेट कों कर सकता है तिर्फ यूनियन गवर्नमेंट भी कर सकता है ओके याद रखना यह थोड़ा बुक में नहीं था ओके नव लेट्स कुछ इप दफ क्या लिखा हुआ है फाइनांशल डिस्ट्रिबुशन और रिसॉर्सिज इस ड़न बिटुइन स्टेट अन उनियन ठीक है आपको पता चल गया कि क्या होता है रिसिविवरी पावल और फाइनांशल ऐसे बहुत सारे रिसॉर्सिज है जिसका स्टेट और जुनियन में डिविजन कर दिया हुआ है ठीक है वही बोला जैसे यहां पर क्या हुआ है वही बात बुली गई है ठिए मतलब जहार आसे टोपिक्स भी है जो स्टेट गवर्मेंट रही संबालती हैं आपाइसे एसी कम टोपिक्स हैं जो सेंटe टोफिक्स नहीं संबालती है तो वो कॉन संबलती है हमारी सुप्रीम कोड और वोट ओप्स को रेगुलर्ट करने की पावर हमारी यूनियर जोवर्रमेंट के पास मतलब सेंट्रल गवर्रमेंट के पास है ओके तो आई होप यू अल हैव गोटिक वोट आई वंटेट तो से नाओ अब हुमारी बात आती है इमर्जन्सी ओके तो आप आप अप फ्रीप में मत जाओ आप थले यह समझ लो वोट इस इमर्जन्सी देखो जब की पुरे देज की आउट ओफ कंट्रोल हो जाती है जब। जब हमारे प्रेसिइडवंट जफिच गवर्ण स्टेट के गवर्ण जाती ओयर भागश में पुले देज की और सी इमर्जन्सी डिकलियर करते तेसे इंडीरह गंधी ने कलहांगत आट लह अ है कि कि हमेंग होता है दल मारा पूरा याफर्पिव स्टेट या country manage नहीं होता है ठीक है या तो फिर हमारा state या country हमसे manage नहीं होता है तो क्या करता है तो क्या होता है अबर governor और अबर president imposes और announces the emergency ठीक है तो there are many types of emergency तो सबसे पढ़ते है पहले national emergency नेशनल emergency कब देकलर होती है तो जब war हो ठीक है या तो फिर external attack हो external attack या तो फिर arm rebellion force चलो इसका अवलग अलग मतलग समते है गोहर मतलग क्या होता है जब दोना country के बीच में यूद छीड़ता है external attack मतलग जो कोई बाहार का आदमी हमारे country में आकर हमें क्या करता है कि हमारी जो safety होती है उसको करता है ठीक है external attack का वह मतलग होगी है और arm rebellion मतलब वह कि जब हमारी arm forces मतलब जब हमारी arm forces हमारे government के opposite चली जाती है ठीक है जब हमारी arm forces हमारे गोवर्मेंट के opposite चली जाती है तब उसको कहते है armed rebellion ओके तो national emergency इन ही करण के लिए लगती है पहला कौन सा था वो second था external attack third था arm rebellion तो हमारा first हो गया फिर हम second करते है ठीक है सपोस्ट कर लो कि कोई भी हमारा राज्य है या फिर कोई भी हमारा आपको मैं बताऊं की कोई भी हमारा state है या फिर कोई भी हमारा पुरा country है उसमें उसमें हमारा लो या फिर order सही शरीके से नहीं चल रहा ओके इस state finds ओके इस एन state or whole country find that our law and order is not working properly then कंशी इमर्जंसी आजए कि स्फेले हमने पढ़िए थी स्फेले हमने पाड़िटी नेस्द्थ्थन इमशंफी अब यहां पहे है राजुड इमर्जंसी कुष्ता मतलब यह है कि जब हमारा यह और ऑफ यह एरिया में फ़ेल हो जाता है तो तब हमारी लगती है constitutional emergency ना एक और प्रकार emergency है financial emergency ठीक है जब हमारी drive बहुत increase होजाती है या तक फिर बहुत decrease होजाती है ठीक है हमारी पैसे की दो ताकत होती है वह बहुत इंक्रीस हो जाती है या बहुत डिक्रीस हो जाती है तब हमारी लगती है financial emergency ओके नदलब देखो सपोस कर लो यह एक प्रोड़क्ट है ठीक है उसकी प्राइब बहुत बढ़ गई या तो फिर बहुत बढ़ गई तो उसको अगर हमारी गवर्मेंट उतना मैनेज नहीं कर पाई ठीक है अगर हमारी गवर्मेंट उतना मैनेज नहीं कर पाई तो उसको वह financial emergency डिक्लेर कर देंगे ओके या तो फिर हमारी जो मानी है वह international रूपी मतलब डोलर के हिसाब से बहुत बढ़ गई या तो बहुत बढ़ गई या तो डोलर compare to money बहुत बढ़ गया बहुत गड़ गया ठीक है तो वो कब होगा जब हमारी सरकार मैनेज ना कर पाए तब क्या होगा वह हमारी सरकार financial emergency डिक्लेर कर देंगे ओके नाव नाव झाल